भारत टीवी में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कविता उपाध्याय, हमारे साथ में महेंद्र लड्डा जी हैं। सबसे पहले तो जिले की क्योंकि घोषणा हो चुकी है शाहदरा की, सर को मिला है उपाध्यक्ष का पद। सर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, आपको ढेरों शुभकामनाएं भारत टीवी परिवार की तरफ से, आप उपाध्यक्ष बने सर। किनको धन्यवाद कहेंगे और किनको बधाइयां देंगे सर नई टीम में?
देखिए, मैं तो धन्यवाद सबसे पहले तो हमारे प्रदेश के अध्यक्ष श्री आदेश गुप्ता जी को धन्यवाद दूंगा, संगठन महामंत्री सिद्धार्थन जी को दूंगा, हमारे पूर्व राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और वरिष्ठ नेता आदरणीय श्री श्याम जाजू जी को दूंगा और हमारे ज़िले के अध्यक्ष श्री रामकिशोर शर्मा जी को मैं दूंगा और सभी को जिन्होंने मेरे पे विश्वास रखा, मेरे पे प्यार दिखाया और मेरे काम को समझा तो मेरे को ये पद मिला, तो सभी का मेरा धन्यवाद।
जी।
और तीन साल का जो ये कार्यकाल है, इस कार्यकाल को बड़ी निष्ठा से और मैं इसको निभाऊंगा और बाकी तो सब गणपति जी शक्ति देंगे।
जी जी, आप बहुत बड़े उपासक हैं गणपति जी के, अक्सर आप कार्यक्रम यहाँ क्षेत्र में करते रहते हैं। सर हम बात करेंगे दिल्ली में कोरोना का महाप्रकोप है, क्या लगता है सर केजरीवाल सरकार पे कितना विश्वास आप करते हैं और क्या वो वाकई में पास हुए या फेल हुए कोरोना?
जी।
क्योंकि कुछ महीनों पहले अगर हम जाएं तो उन्होंने कहा था स्थिति कंट्रोल में है, लेकिन आज स्थिति आउट ऑफ कंट्रोल है और यहाँ तक कि संकेत ये भी आ रहे हैं कि शायद बाजार बंद हो जाए और मिनी लॉकडाउन हो जाए। सर क्या कहेंगे?
देखिए, हमारे श्री आदरणीय केजरीवाल जी मुख्यमंत्री जी है, उन्होंने जो भी इसके ऊपर काम किया है उसमें काम कम और दिखावा ज़्यादा है।
जी।
ये तो सब कोई जानते हैं। लॉकडाउन के पीरियड में उन्होंने जितनी जगह पे बताया कि हम अन्न वाटप चार लाख लोगों को कर रहे हैं और जाके देखा तो स्टार्ट भी नहीं किया था, उसके पहले बखान कर दिया था उन्होंने। ये सबसे देखिए, कोई भी काम आदमी अगर करता है, मुख्यमंत्री साहब हमारे करते हैं तो ये काम नज़र आता है लोगों को। उन्होंने उसके बाद किया, उन्होंने एक हफ्ते बाद सब जगह बताकर उसके बाद में उन्होंने थोड़ा बहुत अन्न वाटप वगैरह गया, क्योंकि हम हम लोग, हमारी संस्था और हमारा पूरा संगठन जो हमारा शाहदरा मंडल का है, सब लोग इस कार्य में लगा हुआ था, तब हमको पता चला। अब रहा सवाल कोरोना के कार्य के अंदर, ठीक है, मुख्यमंत्री होने के नाते उनका दायित्व ज़्यादा है, लेकिन उनसे जो चीज़ें नहीं हो पा रही है उसके लिए बार-बार हमारे स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन जी को और हमारे अमित शाह जी को कंटिन्यू दखल अंदाजी करनी पड़ रही है, जिसके वजह से आपने देखा होगा हमारे गृह मंत्री श्री अमित शाह जी ने काफ़ी हॉस्पिटल्स का भी दौरा किया था उन्होंने।
जी। बिल्कुल।
अगर देखिए ये नौबत कब आती है, उनके पीछे इतना पूरे देश का दायित्व है।
और उनको ये दौरा करने की नौबत क्यों आई? क्योंकि उनको पता है कि हमारी दिल्ली की जनता कुछ कामों से हैप्पी नहीं है, उनकी पूरी सेवाएं नहीं हो पा रही है, उनकी बीमारियों का इलाज नहीं हो पा रहा है। यहाँ बार बार कंप्लेंट जाने की वजह से उनको यहाँ दौरा करना पड़ा और वहाँ की व्यवस्थाओं के बीच में दखल अंदाजी करनी पड़ी। तो कहने का मतलब है, अभी केजरीवाल जी ने आपने देखा कि रिसेंटली उन्होंने जो मास्क के ऊपर जो पेनल्टी का क्लॉज लगाया है, कितना गलत है, आप बताइए।
सर 500 से बढ़ाकर 2000, क्या कोरोना रुक जाएगा?
नहीं नहीं, आप आप बताइए मेरे को, जो आदमी रोड पे निकल रहा है, अरे ह्यूमन नेचर है।
जी।
आप देखिए कितनी भी बड़ी बड़ी सभाएं होती है, उन सभाओं में हमारे आदरणीय चाहे कोई भी सीनियर लोग हैं, मिनिस्टर्स है, हमारे संगठन के लोग हैं या कोई भी हो, एक कॉमन सेंस है कि भाई कंटिन्यू मुंह पे बार बार तो आप रख नहीं सकते हो, थोड़ी देर में हटाना पड़ता है। ऐसे ही जो रोडों पे जनता चल रही है, जो बेचारे मध्यम वर्गीय लोग चल रहे हैं, एक ह्यूमन नेचर है कि थोड़ी देर नीचे कर लिया, उसको पकड़ लेंगे, उसको दो हज़ार रुपये दे बोलेंगे, दो हज़ार नहीं है तो तीन सौ चार सौ रुपये में दे के उसको वैसे छोड़ देंगे। ये ठीक नहीं है।
बिल्कुल।
देखिए देखिए राजनीति अपनी जगह है, लेकिन एक मानवता नाम की भी कोई चीज़ है कि आप हर जगह पे ऐसा नहीं होना चाहिए, चाहे वो कोई भी पार्टी क्यों ना हो, ये ठीक नहीं है।
महेंद्र जी, क्या इसके अलावा ये ऑप्शन हो सकता था कि बार-बार सैनिटाइजेशन होता बाज़ारों में या घरों में, बाजार बंद ना होने के अलावा भी कोई ऑप्शंस हो सकते थे आपके हिसाब से सर?
देखिए बाज़ार बंद होना, देखिए बाज़ार भाई हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो लॉकडाउन की घोषणा करी थी पहले मार्च में, उस समय तो हमारे को चैन को तोड़ना था, इसलिए यह ज़रूरी था।
जी।
लेकिन एज ऑन डेट आप देखिए दो महीने चार महीने आदमी घर पे बैठकर आप निजी उसकी जीविका नहीं चल सकती। और हमारा भारत देश में मैक्सिमम मध्यम वर्गीय लोग हैं जो जॉब करते हैं, ठेली लगाते हैं, अपना निर्वाह करते हैं, वो बेचारे कहाँ जाएंगे?
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये बाज़ार बंद करना यह कोई उपाय नहीं है। इसके लिए आप ठीक है मास्क के लिए आप पेनाल्टी, जैसे देखिए हमारे ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर आदरणीय श्री नितिन गडकरी जी ने जो पेनाल्टी रखी, उन्होंने कैमरे लगाए और उसकी लगाई पेनाल्टी पहले सौ थी, फिर दो सौ करी, चार सौ करी, मैं तो कहता हूँ पाँच सौ भी हो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो तो नियम है, वो नियम आदमी एक बार जेब से जाएगा तो दोबारा सतर्क हो जाएगा।
जी। जी।
लेकिन ये मास्क जो प्रक्रिया है ये तो एक हमारे सांस से रिलेटेड है, आदमी बहुत देर मास्क नहीं लगा सकता है।
जी।
तो कहने का मेरा मतलब है कि लॉकडाउन जो होना यह यह उपाय नहीं है, इससे हमारी ग्रोथ रुकती है, इससे हमारा फाइनेंस रुकता है, इससे हमारा टैक्सेशन रुकता है, और इसमें आदमी, कोई भी आदमी अपना निर्वाह भी उसका ब्रेक हो जाता है।
जी, महेंद्र लड्डा जी, प्रदूषण पर बहुत उन्होंने कहा है कि मैं काम कर रहा हूँ, युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध उन्होंने मुहिम छेड़ी है। सर क्या लगता है कितनी मुहिम छेड़, क्योंकि ईस्ट दिल्ली की बात करें पॉल्यूशन बहुत, तमाम पॉल्यूशन की परेशानियां यहाँ पर होती हैं, ऐसे में कितना सही उनका काम था? और क्योंकि लोकसभा शाहदरा की बात करें तो गौतम गंभीर जी ने एयर प्यूरीफायर लगवाया है, सर कितना आप कहेंगे कि क्या काम अच्छा और कितना ज़्यादा उनका पॉल्यू जो युद्ध चला वो कितना सतर्क सही रहा?
देखिए कविता जी, बात ऐसे है कि।
आपने देखा होगा चाइना जो है, चाइना के अंदर भी पोल्यूशन कितना है चाइना में, आप देखिए फिर भी चाइना के अंदर पोल्यूशन पे कंट्रोल क्यों है?
जी।
क्योंकि पूरे चाइना में आपने देखा होगा कि हर जगह पे चाइना में एयर प्यूरीफायर्स लगे हुए हैं, सब किया हुआ है। और आज हमारे दिल्ली जो है, हमारे मुख्यमंत्री जी साहब जो अरविंद जी है, अरविंद केजरीवाल जी है, इनके पास कोई फंड की भी कमी नहीं है, क्योंकि दिल्ली कैपिटल है। यहाँ पे इतना उनको जीएसटी से हर जगह से इनकम सोर्स बहुत ज़्यादा है उनके पास में। तो मेरा ये निवेदन है अरविंद केजरीवाल जी साहब को भी ये निवेदन है मेरा कि एडवर्टाइजमेंट में अपने आप को पॉपुलर करने में, अपनी पार्टी को पॉपुलर करने के अंदर आप पैसे का व्यय जो कर रहे हो वो करिए आप, लेकिन उसमें कुछ लिमिटेशन होनी चाहिए। हर राजनीतिक पार्टी एडवर्टाइजमेंट करती है, लेकिन उसकी लिमिटेशन होनी चाहिए। उसके बजाय आप दिल्ली में जैसे हमारे आदरणीय सांसद गौतम गंभीर जी ने, वो तो उनकी तो बात अलग है, उनकी तो महानता अलग है, क्योंकि वो तो उन्होंने देखा होगा पार्टी जो कि एक नियम है कि चुनाव में भी पार्टी कुछ ना कुछ फंडिंग करती है, एक रिजनेबल फंडिंग करती है, उन्होंने वो भी मना कर दिया।
जी।
उन्होंने बोला मुझे ज़रूरत नहीं है जी, मैं अपने आप करूंगा। और उन्होंने अपने निजी से निजी से अभी एयर प्यूरीफायर गांधी नगर में लगाया।
नगर में लगा, कृष्णा नगर में, जी।
मैं भी वहाँ पे मैं भी वहाँ पे कृष्णा नगर में लगाया, मैं वहाँ पे उपस्थित था। अभी तक उन्होंने दो लगाए और आने वाले टाइम में उन्होंने ये भी घोषणा की कि मैं और लगाऊंगा।
जी।
मैं तो ये कहता हूँ जी, अगर पूरे दिल्ली में एयर प्यूरीफायर अगर लगाए जाए तो नेचुरल है कि बहुत कुछ हमारा पोल्यूशन कम होगा। पोल्यूशन कम होने से अस्थमेटिक लोगों को प्रॉब्लम कम होगी और कोरोना से भी कुछ निदान मिलेगी, क्योंकि लंग्स से रिलेटेड है कोरोना।
बिल्कुल।
और आज की डेट में आपने देखा होगा जो परत हमारी जलती है और हर बार नवंबर दिसंबर के अंदर जो पोल्यूशन का प्रकोप बढ़ता है, इसके ऊपर कुछ ना कुछ निदान मिलेगा। मेरा तो इतना ही कहना है आप पार्टी से भी कि आप अपने फंडिंग में से आप यह काम पहले करें जो ज़रूरी है।
बिल्कुल।
देखिए, खाना वाटप, भंडारे, ये तो हर कोई सोशल आदमी करता है, हर कोई कुछ करता है। इसके बजाय हमारी दिल्ली स्वच्छ कैसे रहे, एयर मुक्त कैसे रहे, प्रदूषण कैसे कम हो, कोरोना का प्रकोप कैसे कम हो, हमें ज़्यादा ध्यान इस पे देना है।
बिल्कुल सही बात है। महेंद्र लड्डा जी को आपने सुना, उपाध्यक्ष फिलहाल चुने गए हैं ये, और आप देखेंगे कि जोश इतना हाई है कि आज से ही इन्होंने कार्य पर अपनी पकड़ पर बना चुके हैं और काम पर पूरा फोकस है। केजरीवाल जी सरकार को भी पू, पू, पूरी तरीके से कहा गया है कि कहीं ना कहीं सर आप चालान पर जो रकम आपने बढ़ाई है, ठीक है, जो बढ़ा रहे हैं वो तो ठीक है, लेकिन उसके अलावा भी तो बहुत सारे ऑप्शन हैं, दिल्ली को आप अच्छी तरफ ले जाइए, ऐसा इनका कहना है। और सर भारत टीवी परिवार की तरफ से पुनः आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं सर, आपका जो कार्यकाल है वो बेहद शानदार हो, ऐसी हम दुआ करते हैं।